नमस्कार स्वागत है आपका NNC News में मैं हूँ हर्पीत कौर और आप देख रहे हैं हमारा special program अपने देश में बेगाने हम अपना सब कुछ पाकिस्तान छोड़ कर आए इन लोगों के लिए जहां जीना एक बड़ा सवाल बन गया है तो वहीं भारत की नागरिकता का सपना अभी भी एक सपना बना हुआ है मगर एक बात जो दिल को चुपती है वो ये कि किस प्रकार सिंगर अदनाम सामी को 8 साल में ही नागरिकता मिल जाती है और इन गरीबों को 20 साल तक के इंतजार के बाद कुछ नहीं मिलता तो क्या ये अभी भी उसी अंदकार में जी रहे हैं जिसमें ये पाकिस्तान में जिया करते थे चलिए ले चलते हैं सीधा आपको चटरपूर हमारे संवधाता राजेश कुमार के पास जो इस वक्त उन तमाम हिंदूओं के बीच मौजूद हैं जो भारत की नागरिक्ता की आशाई पाल रखे हैं 1947 में जब इस देश ने अजादी प्राप्त की थी तो देश का दो भागों में बंटवारा हुआ था महमद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया था तो मातमा गांदी ने भारत को बनाया था धर्म के आदार पे दो देशों का बंटवारा हुआ था और महमद अली जिन्ना ने कहा था कि जब तक पाकिस्तान में जो हिंदू रह रहे हैं जब तक वो पहां पे सुरक्षित हैं इसका मतलब भारत में जो है मुस्लमान सुरक्षित हैं लेकिन हकीकत मुहमद अली जिन्ना की बात कुछ और निकल के आई अब हालात ये हो चुके हैं कि आजादी के समय जो हिंदू के अवादी पाकिस्तान में 15 प्रतिशत थी बहु घटकर 2 प्रतिशत हो चुकी है बड़ा सवाल यह है कि यह 13 प्रतिशत जो हिंदू थे बहु कहां गए यह सब आज जानेंगे इन से यह तमाम लोग हमारे साथ बैठे हुए हैं किसी को आये हुए 30 साल हो चुके हैं किसी को आये कि पहने कि फैले पहले आया है पांच मीने पहले आया है लेकिन इनको नागरिक्ता नहीं घृअ है बात करेंगे टमाम इन के सवाल हैं उनके जो सवाल जो हैं हम सरकार तक पहुंचाएंगे फिर देखते हैं पhrisoid क्लिग का करवाई करती है चलिए हम देखते हैं पहले सवाल, हम इन से जानेंगे, सब सबसे पहले सवाल जो है, मैं आप से ही जाना चाहूँगा, कि आप भारत आए, कितना समय होगे आपको भारत में आए हुए? Um, बाए हम आए हमको साथ साल हो चुके है, आठ्वा साल जल्वरी में होगा, ये चोटे-चोटे बच्छे लेकर आया था, अब ये पास वहां ना जमीन है ना कुछ भी मही नहीं है, सिर्फ रिश्ते दारिज sized हमारा खुछ मही है, ओसुछ भी मुहां है, इस बहुद realizing हमें य यहां सरकार की तरफ से आप आएं हैं मैं सरकारं मीम्हान करते हैं सरकारं हमारी मदद करेंगी और हमें बागी क्या कह सकते हैं आप लोगों को क्या घर से पर दो पर उस्पार सर आप से जाना चाहूंगा अगर भारत सरकार अगर आपको नागरिकता नहीं देती है तो क्या आप वापस पाकिसान जाने के लिए ताया अगर आपको नागरिकता नहीं देती है फिर क्या करेंगे अब जब कोई अपना घर छोड़ता है चाहिए वो परिंदा हो चाहिए इन्सान हो वो बापस उसमें शाम ड़ने से पहले जाना चाहता है अगर यह लोग बापस नहीं गए हैं और ना जाना चाहते हैं तो इसका मतलब कहीं न कहीं वहां के हाला जो है बहुत बहुत जादा बत्तर थे बहुत इनके लिए मुश्किल था हमारे जो लोग हैं उनको कुछ नहीं समझते हैं यो मुसलमान हमारे ले जाया तो उनकी है यो हमारा कोई भी उठा जाया तो उनको मार देते हैं हम हम तो 18 साल वहें इसा बाएं को आठारा साल पहले क्या हाला थे भांपे आप क्यों छोड़के आए कितना मुश्कुल होता ता आपके लिए नहीं है तो आप लोग ने बाहर पर पड़ाई सिक्षा स्कूल मदरसा कहीं नहीं जाते हैं अप लोग अपने धर्म को मानते हों पूजा पाथ करने की तो छूटती। आपने घर में कर सकते, बाहर किसी को पता, तब बाहर कोई चाई भी पीने नहीं देता, कपालक कर देता। वहां पाकिसान ठोड़े के वहां मांने, वहां भाई भाई ता मारा, वहां मार दिया उन्होंने। आपके भाई मार दिया क्यों मार आपके भाई को मतला है आप हिंदू है इस वह इसे मार दिया आपको जुल्मों का और कहानीयों का और दर्दों का इसलिम को जाता यहीं कहतम एक यहां पे हमारे साथ सज्जन मौजूद हैं जोनों ने ऐसी बात कही कि मुझे द्वारा कैमरा जो है ओन करना पड़ा और वो मैं चाहूँगा कि बात आप लोगों के सामने में रख सकूँ सर्ब बताएए मुझे कि किस परकार जो है बहां पे धर्म परिवर्तन कराके परमिजते ही नहीं हैं एक परवैज मुश्रफ के दोर में हमारा लड़का फोज में उठाया था अब उसी दोर में उठाया था वो कुछ चलते पिरते खाने पीने के शिकायश से उसी को मुसल्मान कर दिया अब जब शिकायश चली तो बोलते हैं अपना खुशी से हो जाता पिस्टोल सर पे रखा और उठाके ले चलेगे इसके वजह से हमारे लोग नहीं बोल सकते हैं यहां भी तो वही डर है तो भाई कि पता नहीं क्या होगा हमें कमाते हैं मुसल्मान खाते हैं सिद्धी बात है और हमारे को तो भाई यही समझ में आया जब यहां चले आए शादी कर भी देते हैं उनकी नजर में नहीं है इसलाम कबोल करो साधी कबोल है वैसे कोई शादी नहीं होती हिंदू के इतना बरौह हला हला है कि कहीं चले जाओ पानी का अग्लास तक नहीं मिलताइज पाकस्तान तो पूरा पाकस्तान ही है ना पाकस्तान एंटरी से बारतों नहीं जा सकते ना वहां पर मुसलमान की कदर है मुसलमान हो तो सब कुछ है हिंदू का कोई धरम नहीं है कोई मनेता नहीं कुछ भी नहीं लाश्ट में इतना होटल में जाता है पानी पीनी के लिए वह यह भी कहते हैं लाचारी में हमें इसलाम कबूल करना पढ़ रहा है और करना पढ़ेगा क्या करें यहां तक पहुंच नहीं सकते आप यहां तक आने सकते आखिर ऐसी क्या गलती कर दी है इन लोगों ने कि इनकी अवाज सुनने वाला कोई नहीं है इनके दर्द को बया तो नहीं किया जा सकता पर जो परिशानिया हो रही है और जो तमाम उम्मीदें इन नेताओं से ये लगाते हैं उन सवालों के जवाब मांगे जा सकते हैं देख हमारे यहां पर कुछ लोग संजय कलॉनी में हैं और वहां पर आकर कोई अपने रिस्तेदार के यहां पर रह रही हैं कोई किसी सेल्टर में कोई किसी तरह से अपना जीवनियापन वहां पर कर रही है कुछ लोग आई है तो उनकी को बीजा और पासपोर्ट की इसमस्या वे बाकि यहां पर रह रहे हैं, रहने के साथ उनको सिख्षा, स्वास्ते, पानी, हर सुविधा उनको दिल्ली सरकार यहां पर प्रोग है. तो उनको जो सुविधा दी जा रही है, यह क्या मतलब आम आदमी पार्टी दे रही है कि इन्दर सरकार की तरफ से हैं? जो यह सुविधा हैं, पीने का पामी है, वहां पर सड़के हैं, वहां पर उनके लिए स्वास्ते के लिए डिस्पैंसर, वहां पर सब के लिए हैं, उनके लिए कोई अलग से नहीं है, वो भी उसी जनता के साथ रह रह रहे हैं, तो यह दो दिल्ली सरकार दे रही है, सारी सु या वापस पाकिस्तान बेज देना चाहिए है, क्योंकि मस्ला यह उड़ता है कि अभी तो पाकिस्तान की में 35 लाग हिंदू ओ रहे हैं, अगर वो इसी तरह आते रहे तो फिर अशन दगता आपको की प्रवाप पड़ेगा हमारे में? यह सरकार की पॉलिसी है, मैं उस बारे में इतना नहीं कह पाऊंगा, सरकार क्या पॉलिसी टाइम टू टाइम बनाती है, लेकिन यह मेरा कहना है कि जब सरकार की पॉलिसी के तहतों यहां आए हैं, सरकार की मंजूरी से आए हैं, तो उनको सारी सुविधाय मिल जाने चाहिए, जो यहां आ चुकी है बाकी सरकार आगे केंदर सरकार पॉलिशी बनाती है यह हमारा विशय नहीं है सरकार आगे के लिए क्या पॉलिशी बनाएगी दिखिया सरकार पॉलिशी बनाती है केंदर सरकार पॉलिशी बना रही है लेकिन वो कही ना कही आपके विधायक किशित्र मे है जो जनता छेतर में रह रही है उसके लिए स्वेधाय मौह कराना उसके लिए 24 गंटे तयार खड़े रहना हर छेतर में उनकी साहता करना विकास कराना ये विधायका काम है अब सरकार अगर किसी योजना के तहर कोई पॉलिसी बना कर इस तरह से लोगों को अगर यहां पर अ सिक्षा उनके लिए बहुत बड़ी समस्या है तो क्यूंकि वह आपके एरिया में आ रहे हैं इस वक्त तो मैं जानना चाहूँगा कि आप किस प्रकार उनकी हल्प कर रहे हैं जहां तक सिक्षा की बात है सिक्षा में तो आपने देखा है कि दिल्ली सरकार सबसे जादा बज अगत से हमने स्कूल कर टेंडर करा दिया हैं और बहुत जल्दी सुरू होने वाले हैं और चटरपुर विधान सबहा में करीब हमारे साथ से आठ स्कूलों में काम सुरू हो चुका नहीं बिल्लिक बने का यह थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी के विदायक करतार सिंग जी जिन्नोंने एक अपनी यान के बिधायका के लोग हैं उनके अच्छे बभीश्य के लिए उनके सिक्षा हो चाहे स्वास्त हो चाहे इस वक्त दिली में जो पानी की कमी जूजरी है उसके प्लान किस प्रकार उस समस्या से निप्टारा करने जा रहे हैं उससे हमें अबगत करवाया धन्यवासर आपका अमारे प्रोग्राम में आने के लिए शुक्त रिंकल कुमारी के धर्म परिवर्तन की घटना कोई अकेली घटना नहीं थी ऐसी वार्दाते वहां हर रोज होती थी हिंदू धर्म की बच्चीयों के साथ जबर्दस्ती निकाहा तो वहां का रिवास बन चुका है मगर ताजूप इस बात का है कि ना तो वहां की सरकार कुछ कर पा रही है और ना ही प्रशासन मगर वहां से जान बचा कर भारता इन लोगों का जीवन किन-किन परिशानियों से गुजर रहा है वो आप खुद देख लीजिए मजनू का टीला से हमारी इस रिपोर्ट में 1947 में जब देश का विभाजन हुआ तो ये लोग पाकिस्तान में जा बसे लेकिन इन्होंने कभी ऐसा नहीं सोचा हुआ कि इनकी जिंदगी में एक ऐसा पलाएगा जब इन्हें अत्याचारों को सहना पड़ेगा इन्हीं अत्याचारों को सहने के बावजूद इन्होंने वहां मुल्क में रहकर तमाम तरीके की परिशानियों को जेला और आज ये मजबूरन होकर यहाँ पर भारत में आप पहुचे हैं इस वक्त हम मौजूद हैं दिल्ली के छतरपूर इलाके में उन लोगों के साथ जो पाकिस्तानी हिंदू के नाम से जाने जाते हैं इन से जानेंगे आखिर क्या कारण रहे इनके यहां आने की आप कहां से हैं पाकिस्तान से पाकिस्तान से जब कोई यहां का भारती है आपको पाकिस्तानी हिंदू के नाम से बुलाता है तो आपको कैसा लगता है पाकिस्तानीहा कर जब ब्लाता है? वो तो दिल में ऐसे हमारे को इदनी आती है भाई हमारे को पाकिस्तानी हिंदु क्यों कहला जाता है हम तो हम तो बढ़वारा मांगा ही नहीं है पाकिस्तान मेरा एकरम ने बढ़वारा मांगा ही नहीं हम तो हिंदू है हम तो भारत के नागरत है हम उनिस्टो से हम नागरता ह कि पाकिस्तानी हमें कि दिल में बड़ा दुख और दर्द की कहानी पहल पिछली जाद आजाती है लेकिन हम यह चाहते हैं हमें पाकिस्तानी मत कहिए जितने भारतवासी हैं हम यही कहना चाहते हैं हम भारत के ही एक टुकड़े से अलग हो गए थे कुछ समय के 47 के पहले तो अभी हम आया अपने देश में आ गए हैं तो हमें भारत ही कही जाए जब पाकिस्तानी बच्चे हमारे सकूल में जब भी कहते हैं पाकिस्तानी पाकिस्तानी कहीं पे रोड पे जाते हैं जब भी बजार में जब भी पाकिस्तानी कहते हैं यह अच्छा लफज हमें अच्छा नहीं लगवाता क्योंकि हमें हमारे उक्ष्ट यही है गवर्मेंट से या जितने भारतवासी हैं हमें पाकिस्तानी मत कहिए और भारत कहेंगे तो हमें और खुशी पैदा होगी पाकिस्तान में रहकर क्या कभी ये मन में ख्याल आया कि अगर हम मुसल्मान होते तो शायद जो अत्याचार हम सहकर आए हैं वो ना होते पाकिस्तान में तो मुसलमान तो कहते थे बाई मुसलमान बन जाओ लेकिन हम अपना धरम नहीं छोड़ा है वहाँ पर अपना धरम बचा के भारत में आये हैं बहुत से लोगों ने रहा पना धरम परुटन कर लो आपको कोई दिक्कत नी होगी कोई लेकिन हमने सोचा मार दो तो बहुत मतलब हमें दूख होता है यह परेशानीज़ वहाभे लोगी इग्फके प्रभेशाए लिकश्ट की सम्तेरों, तो बील्कुल विजद स्बसक्राइग है वाँ ता के और जंदगी तो डरी डर दर दर निंगे मां अजन्त पो यहां नियाधे कुछ अ जानुटर निया। हैं रात को भी गर्मी हैं मच्छर बहुत है हम तो दो तीन साल के बोल बोल के कुछ नहीं हमारे को साथ ता कुछ नहीं हो रही है और हमको कुछ नहीं रासन वासन नहीं चाहिए, भगवान ने हिम्मत दिया है, कमा के खाएंगे, कमा के खा लेंगे, हमको नागिर्दा चाहिए बस, सरकार की मेरबानी यही तो चाहिए, हमको बिजली चाहिए, नागिर्दा चाहिए, वो ठेला चलाने लड़के जाते हैं, व तो जैसा कि आपने देखा कि समस्याइं बहुत हैं यहां भारत में आने के बावजूर जो यह सपने यहां पर लेकर आये थे वो पूरे होते नहीं दिखाई दे रहे हैं कौन सी क्लास में होते हैं तो यहां स्कूल में कैसे टेंडलन्स लेती है कि बोली और हाजरी कैसे होते इस कूल में बच्छे कि बुछाती इन ₹ . नाम ले 관ory में बाते से पकिस्तानी बच्चे की बुछा इंडSub rigorous आप नम लेती अपका बताओ नाम लेती हैं हाजरी में यह कैस पाकिस्तान से आए हुए इन लोगों पाकिस्तान से आए हुए इन लोगों को बहुत समय बीच चुका है, कोई दो साल पहले आया है, कोई तीस साल पहले आया है, लेकिन समस्याइं वहीं की वहीं है, बरकरार हैं, अभी तक सरकार की तरफ से कोई प्रापधान नहीं किया गया है। किसी किसम से नहीं जाएंगे, कोई कुछ भी हो जाए हम पाकिस्तान वाफसी नहीं जाए हुए. पूरा बरोसा है कि मोधी सरकार हमें कुछ दिनों के अंदर हमारी नागरिक्ता दे देंगे, हमें पूरा विश्वास है के साथ कहते हैं हमारे बच्चे, बड़े बुजरिक सब दुआएं के साथ उनकी और आई बढ़ाने के लिए हम राद दिन विर्त रखते हैं, उनके मुचा पद मिले ताके हमारी देगों की कुछ रक्षा कर सका है बच्चों की शिक्षा के आडे, रोजकार के आडे, तो नागरिक्ता मिलना बेहत जरूरी है इन लोगों के लिए ताकि आगे प्रगती कर सकें, भविश्य अपने बच्चों का सुधार सकें, मोधी सरकार को क हमारे छोते बच्चे हैं, हम इरे बुढे होगे, हम तो खतम होगे, अभी इसको कहते हैं के पाकिस्ता में नहीं जाओ, नहीं जाओ, इदर रहो, तो यह कहते हैं के नहीं जाएगा हम, इदर रहे जायूँ कब तक इनकी स्कूल में बच्चों के एड्मिशन्स होंगे, उनको अच्छी शिक्षा, अच्छी तालीम या हिंदुस्तान में दी जाएगी और बिजली के जो समस्या है यहां पे देखी गई है, कब इनकी जो बिजली है वो प्रॉपर तरीके से यहां इस बस्ती में दी जाएगी और भी तमाम तरीके के सवाल है लोगों के, इनके जवाब मिलने में कितनी देर लगती है, कितना समय लगता है, अब देखना ये होगा जैसा कि आपने देखा कि जिस तरीके से गरीबों के सपने कभी पूरे नहीं होते वही हाल इन पाकिस्तान से आए हिंदूओं का भी है जिने ना तो अभी तक नागरिक्ता मिल पाई है और ना ही चीवन का निमनिस्तर अब देखना ये होगा कि इनके सामने जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बच्चों के भविश्य की उस पर सरकार की तरफ से क्या फैसला लिया जाता है हमारी स्खास पेशकश अपने देश में बिगाने हम में बस इतना ही मुझे दीजिये इजाज़त देखते रहे है NNC News अब जोड़ते हैं मजबूर हमें मुसलमान कहना पड़ता है वह हमारे को अपना करो ना करो मर जाएंगे वापस नहीं जाएंगे अब झाल